आपको ले चलते हैं हरदा, जहाँ पहुँचे हैं मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव। यहाँ पर घटनास्थल का दौरा करने के लिए पहुँचे हैं हरदा में सीएम डॉक्टर यादव, जहाँ पर विरोध प्रदर्शन भी हो रहा है।
विरोध कर रहे हैं लोग, धरने पर बैठे हैं।
हाँ, आ रहा है, आ रहा है बाहर के बाहर आ गए ये लोग।
तो आपको मिलना था, मिलने किसने नहीं दिया?
मिलने नहीं, पुलिस प्रशासन ने भी नहीं मिलने दिया हमें, प्रशासन ने नहीं मिलने दिया।
आप देखिए, और भी हम रहवासियों से बात करते हैं। क्या नाराज क्या नाराज?
पुलिस प्रशासन सीएम मुर्दाबाद।
तो देख सकते हैं आप इन ग्रामीणों का गुस्सा, कितने आक्रोशित हैं ये लोग। और यहाँ पर क्योंकि उन्होंने अपनों को खोया है। जी हाँ, एक मां ने अपने बेटे और बहू को खो दिया।
तो मुख्यमंत्री से मिलना चाहते थे, उनसे अपनी बात कहना चाहते थे, लेकिन सुरक्षा कारणों से जब उन्हें रोका गया तो इस बात से ये आहत हैं, नाराज हैं और इसीलिए यहाँ पर अपना विरोध भी दर्ज करा रहे हैं। घायलों का सीएम ने इससे पहले हाल चाल जाना था अस्पताल में और यहाँ पहुँचे जहाँ पर पटाखा फैक्ट्री में विस्फोट हुआ था। घटनास्थल का दौरा करने के लिए सीएम पहुँचे थे यहाँ पर।
सभी घायलों का मुफ्त इलाज होगा, ये बात कही है सीएम डॉक्टर मोहन यादव ने, लेकिन शायद इतना काफी नहीं है। ये उस समय की तस्वीरें जब घटनास्थल पहुँचे थे सीएम डॉक्टर मोहन यादव। कमल पटेल पूर्व मंत्री आपको उनके साथ नजर आ रहे होंगे। जायजा लिया था घटनास्थल का सीएम ने, जाना था अधिकारियों से, वहां पर मौजूद अधिकारियों से कि किस तरीके से यह घटना घटित हुई और अभी क्या कुछ वहां पर हो रहा है। मलबा हटाने का काम जारी है, लेकिन ग्रामीण भी वहां पर पहुंचे हुए हैं जिन्होंने अपनों को खो दिया है। उनमें गुस्सा है, आक्रोश है और यही वजह है कि धरने पर बैठ रहे हैं। सीएम से मुलाकात की उनकी मांग है, लेकिन सीएम से उन्हें मिलने नहीं दिया गया। ये उस समय की तस्वीरें जब सीएम घटनास्थल पर पहुंचे हालातों का जायजा लेने के लिए, और इससे पहले अस्पताल भी गए थे जहां पर घायलों का इलाज चल रहा था।